जय हिंद, नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2022 यानी कि यूपीटीटी 2022 को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है और ऐसे अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी है जो लगातार मांग कर रहे थे कि यूपी टेट को स्थगित किया जाए और इसी के संबंध में एक बड़ा कदम भी हम आप उठाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर कहा गया है कि कोरोना संक्रमण और इसके बाद यहाँ पर कहा गया है कि पीसीएस दो हज़ार इक्कीस की मुख्य परीक्षा में महज सात हज़ार छह सौ अट्ठासी परीक्षार्थी शामिल होने थे और फिर भी ये इम्तिहान जो है स्थगित कर दिया गया है। वहीं जब बात आती है यूपीटीटी को लेकर और जो है इसमें शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या है 21 लाख के आसपास, लेकिन अभी तक ये परीक्षा स्थगित नहीं की गई है। हालांकि जो है इसको लेकर के कई सारी अपडेट भी सामने निकल कर आई हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो है एग्जैक्ट अगर हम डाटा की बात करें तो 21 लाख जो है छाछठ हजार के आसपास इसमें अभ्यर्थियों का जमावड़ा है, लेकिन अभी तक ये परीक्षा क्यों नहीं स्थगित की गई है और इसी को लेकर आज यहां पर फिर से एक बार कटाक्ष वार किया गया है। और यहां पर यह भी कहा गया है कि जब 7000 अभ्यर्थियों वाली पीसीएस मेंस साथ ही 9000 पदों पर जो भर्ती होनी थी एएनएम की, जब ये परीक्षा स्थगित कर सकते हैं तो यूपीटीटी क्यों नहीं, क्योंकि इसमें इक्कीस लाख छाछठ हजार अभ्यर्थी शामिल होने हैं। और यहां पर अगर हम बात करें जो है कोरोना ओमिक्रोन की, तो लगातार यहां पर केसेस बढ़ रहे हैं और आज के न्यूज़पेपर में एक बार फिर से जो इसका डाटा है ये प्रदर्शित किया गया है कि तीसरी लहर में सबसे ज्यादा मौतें जो है कल की डेट में देखने को मिली है। वहीं इस पर योगी जी का ये कहना है कि कोरोना संक्रमित छात्र के लिए अलग से रूम की व्यवस्था की जाएगी, लेकिन ये बिल्कुल नहीं पता कि अगर कोई कोरोना संक्रमित है तो वो कैसे यहाँ पर एग्जाम में शामिल हो पाएगा। मानसिक संतुलन, इसके अलावा यात्रा करके अगर वो आया है तो एक के बदले कई लोगों की जान को खतरा हो सकता है। और इसीलिए आज एक बार फिर से देखिए, आज लास्ट दिन है, ये मान के चलिए अगर आज ये स्थगित नहीं होगा तो फिर ये स्थगित नहीं हो सकता। तो इसीलिए आज महा आंदोलन की घोषणा हो चुकी है जिसमें सैकड़ों अध्यापक आप सभी के साथ खड़े हुए मिलेंगे। तो ज्यादा से ज्यादा आप सभी को रिट्वीट करना होगा, हैशटैग क्या होगा उसकी जानकारी थोड़ी देर में आप सभी के समक्ष होगी। तो इसीलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें, क्योंकि बिना यूनिटी के यहाँ पर कुछ भी संभव नहीं है। ज्यादा से ज्यादा आप सभी हमारे साथ जुड़े और जिससे इस मुहिम में सफलता हासिल की जाए। बहुत बहुत धन्यवाद।